जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर यहाँ पर स्वामी विवेकानंद जी से संबंधित। तो वीडियो पूरा अवश्य देखना है। स्वामी स्वामी विवेकानंद जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सभी लोग वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं इसी चैनल पर। और सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड कीजिए, इसमें आपके लिए जो क्या है हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स भी है, हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज भी आपके लिए यहाँ पर बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है। और आपके लिए यहाँ पर 2020 हिन्दी साहित्य की 2020 टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती है सप्ताह में दो दिन, तो इससे भी अवश्य जुड़ें, ये फ्री टेस्ट सीरीज है आपके लिए। तो देवकीनंदन खत्री जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, self study classes app play store से आपको डाउनलोड करना है और यहाँ से आप जो भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो वह कोर्स यहाँ से परचेस कर सकते हैं। देव यहाँ पर स्वामी विवेकानंद जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, स्वामी विवेकानंद का जन्म कब हुआ था, ये आपके लिए बताना है। सरसा पब्लिकेशन की ये बुक है और यहाँ पर स्वामी विवेकानंद जी का जन्म पूछा है कब हुआ था, तो अठारह ईस्वी में, अठारह ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है, स्वामी विवेकानंद का जन्म कहाँ पर हुआ था, कहाँ हुआ था ये आपसे पूछा है। तो क्वेश्चन नंबर दो का आपका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर दो का विकल्प नंबर एक यानी कि कलकत्ता में, कलकत्ता में इनका जन्म हुआ था। बिल्कुल सही राइट आंसर बताया सभी लोगों ने। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है कि स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस को युवा दिवस के रूप में कब मनाया जाता है, कब से मनाया जाता है ये आपके लिए बताना है, कब मनाया जाता है। तो युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है, स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस को युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है ये पूछा है, तो ये मनाया जाता है 12 जनवरी को। तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। स्वामी विवेकानंद के गुरु कौन थे, क्वेश्चन नंबर चार पूछा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। स्वामी विवेकानंद जी के गुरु पूछा है तो बिल्कुल सही राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर रामकृष्ण परमहंस आपका सही आंसर है। रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के गुरु थे। स्वामी विवेकानंद का बचपन का क्या नाम था, बचपन का नाम बताना है, भूपेंद्र थे, भूपेंद्र नाम था, रविंद्र या फिर दामोदर या नरेंद्र। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर। स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम क्या था, तो नरेंद्र आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी जो है वह आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छह पूछा, थोड़ी सी यहाँ पर ब्लर हो गए हैं क्वेश्चन की विश्व धर्म सम्मेलन कब आयोजित हुआ था जहाँ स्वामी विवेकानंद ने भाषण देकर संपूर्ण संसार को आश्चर्यचकित कर दिया था। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो विश्व धर्म सम्मेलन कहाँ कब आयोजित हुआ था, कब आयोजित हुआ था, तो ये हुआ था कब आयोजित, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। बिल्कुल सही विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक जो है राइट आंसर होगा। स्वामी विवेकानंद की रचना है, स्वामी विवेकानंद की रचना है, कौन सी रचना है? कर्म योग है, ज्ञान योग है, भक्ति योग है या उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर बताना है। तो स्वामी विवेकानंद की रचना है, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर उपरोक्त सभी राइट आंसर है। कन्याकुमारी में स्वामी विवेकानंद शिला स्मारक कब बनाया गया? तो कन्याकुमारी में स्वामी विवेकानंद शिला स्मारक बनाया गया है, कब बनाया गया है? तो क्वेश्चन नंबर आपका आठ है और आठ का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी, यानी कि अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ पूछा, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए, यह पंक्ति किसकी है? उठ यहाँ पर आपके लिए बताना है, तो राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। स्वामी विवेकानंद जी की पंक्ति बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति मानी जाती है। स्वामी विवेकानंद ने अपना शरीर कब त्याग दिया, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर दस का आपका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर उन्नीस सौ दो ईस्वी में। उन्नीस सौ दो ईस्वी में स्वामी विवेकानंद जी ने अपना शरीर त्याग दिया। विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर राइट आंसर है। तो यहाँ पर अपन ने देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे स्वामी विवेकानंद जी से संबंधित। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और self study classes app download कर लें प्ले स्टोर से, यहाँ पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स उपलब्ध है और हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध बहुत ही कम दामों में। तो self study classes app download करें प्ले स्टोर से, आप जो भी कोर्स यहाँ से परचेस करना चाहते हैं वह कोर्स आप परचेस कर सकते हैं, ऑफर भी अभी चल रहा है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, सभी के लिए जय हिंद।